नमस्कार, India News देख रहे हैं आप, मैं गरिमा श्रीवास्तव आपके साथ। online food delivery service आज के समय में काफी आसान और सुगम हो चुकी है। हमारा अचानक से किसी भी वक्त कुछ खाने का मन हो जाता है तो जल्दी से जोमेटो या फिर किसी और ऑनलाइन सर्विस डिलीवरी से हम खाना ऑर्डर कर मंगा लेते हैं। वहीं सबके बीच जोमेटो ने ICICI बैंक के साथ पार्टनरशिप में अपनी यूपीआई सर्विस को लॉन्च कर दिया है। आपके लिए काफी बेहतरीन साबित होने वाली है ये सारी सर्विसेज, आपके काम को भी आसान बना दिया जाएगा। एक बात जो यहाँ ध्यान देने वाली है वो ये है कि कस्टमर्स को Zomato UPI इस्तेमाल करने के लिए केवाईसी करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। साथ ही कस्टमर्स अपनी यूपीआई आईडी को भी पर्सनलाइज्ड कर सकेंगे। जोमेटो का कहना है कि ये फीचर ट्रांजैक्शन करने का एक सेफ तरीका है, इससे आप सेफ्टी के साथ पेमेंट कर सकते हैं। यूजर्स अपने अकाउंट को सिक्योरिटी पिन की मदद से सिक्योर कर सकेंगे। चलिए अब बिना देर किए आपको बताते हैं कि कैसे करना है Zomato UPI फीचर को एनेबल और क्या ये फीचर सभी कस्टमर्स के लिए रोल आउट किया गया है या नहीं, आपको ये भी बताएंगे। अगर आप भी जोमेटो की इस यूपीआई सर्विस को इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप लोगों को सबसे पहले अपने जोमेटो ऐप को ओपन करना होगा। जोमेटो ऐप को ओपन करने के बाद आपको प्रोफाइल सेक्शन पर जाना होगा। इसके बाद स्क्रॉल करते हुए नीचे की तरफ जाएं, यहाँ आपको Zomato UPI सेक्शन नजर आएगा। Zomato UPI सेक्शन में आप लोगों को एक्टिवेट करने का भी ऑप्शन मिलेगा। आप अपनी हिसाब से अपनी यूपीआई आईडी को बना पाएंगे। Zomato UPI आईडी को एक्टिवेट करने के बाद आप लोगों को अपना मोबाइल नंबर वेरीफाई करना होगा। अगर आपके फोन में दो सिम कार्ड्स हैं तो आपको सिम चुनने का ऑप्शन मिलेगा, यानी आप उस नंबर को चुनें जो आपके बैंक के साथ लिंक्ड है। इसके बाद आपको बैंक अकाउंट चुनने के लिए कहा जाएगा, जिससे कि आप फटाफट से पेमेंट कर पाएंगे। आप लोगों की जानकारी के लिए ये भी बता देती हूँ कि जोमेटो की यूपीआई सर्विसेज अभी केवल चुनिंदा यूजर्स को ही नजर आ रही हैं। आपको ये सर्विस मिली है या नहीं, इस बात का पता आप ऐप के प्रोफाइल सेक्शन में जाकर लगा सकते हैं। कंपनी का कहना है कि इस फीचर को बड़े पैमाने पर सभी यूजर्स के लिए रोल आउट किया जाएगा। साथ ही जोमेटो दूसरे बैंक के साथ भी हाथ मिलाने की तैयारी में है। हालांकि अभी ये कहना मुश्किल है कि कितने यूजर्स को ये फीचर मिल चुका है, लेकिन उम्मीद की जा रही है कि कंपनी ने अभी इस फीचर को जोमेटो गोल्ड मेंबरशिप वाले यूजर्स के लिए जारी किया है। ऐसी और भी तमाम बड़ी जानकारी में बने रहने के लिए देखते रहिए India News. धन्यवाद।